नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुमित शर्मा। BansalNews की खास पेशकश लक्ष्य में आपका बहुत स्वागत है। अगर आप भी अपने करियर को ले सुनिश्चित करना चाहते हैं तो ये कार्यक्रम आपके बहुत काम का है, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में एक्सपर्ट करेंगे आपका मार्गदर्शन और बनेंगे लक्ष्य हासिल करने में आपके मददगार। तो हमारे इस खास कार्यक्रम लक्ष्य में हम उन लोगों से आपको रूबरू कराते हैं जो शिक्षा के लिए बेहतर काम कर रहे हैं, छात्रों के मन में करियर को लेकर उठने वालों उठने वाले सवालों का जवाब देते हैं और कैसे शिक्षा का स्तर बढ़े इसके लिए कोशिश कर रहे हैं। लक्ष्य की इस खास पेशकश में हमारे साथ आज भोपाल से गोविंद शर्मा जी मौजूद हैं, जो कि हिंदी कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल ऐशबाग भोपाल के डायरेक्टर है। गोविंद शर्मा जी, बहुत स्वागत करता हूं आपका BansalNews पर। और साथ ही हमारे साथ आज मौजूद हैं नंदनी गुप्ता, जो हिंदी कॉन्वेंट स्कूल में 12th मैथ्स की छात्रा हैं।
सबसे पहले
नंदनी, आपका भी बहुत स्वागत है लक्ष्य में हमारे खास कार्यक्रम में। गोविंद शर्मा जी, सबसे पहले आपसे मेरा ये सवाल है कि आप अपने स्कूल के बारे में बताएं और आपके स्कूल में मैथ्स की स्ट्रीम में कितने छात्र पढ़ते हैं, ये भी बताएं हमें।
तो सबसे पहले मैं BansalNews को नमस्कार करता हूँ कि हम सबको आपके स्टूडियो में आने का मौका दिया और हमें अपने आपके प्लेटफॉर्म से माध्यम से स्कूल के बारे में कुछ बताने का अवसर भी प्राप्त हुआ। हमारा स्कूल जो है हिंद कॉन्वेंट स्कूल है, जो नर्सरी से बारहवीं तक संचालित होता है। यह स्कूल लगभग इकतीस साल हो गया संचालित हुए, एटी नाइन से इसको स्थापित किया गया था। हमारे विद्यालय में साइंस फैकल्टी बहुत अच्छी है। लैब हमारे यहाँ फिजिक्स की, केमिस्ट्री, बायो की बहुत बेहतरीन लैब है। लैब लैब मतलब लाइब्रेरी बहुत अच्छी है। और जो हमारे स्पेशली केमिस्ट्री की लैब है वो बहुत बेहतरीन, जिसमें से साठ से सत्तर बच्चे एक बार प्रैक्टिकल कर लेते हैं। और भवन भी बहुत भव्य है, लगभग इसमें चौवन कमरों वाला भव्य भवन है, जिसमें आधुनिक सभी प्रकार की सुविधाएं दी जाई दी गई हैं। इसमें क्लासेस में संचालित है, कंप्यूटर रूम्स वगैरह, इस पर टीचर्स हैं। जहाँ बताया आपने हमारे मैथ्स में, मैथ्स में हमारे एक सेक्शन में लगभग पचास बच्चे इसमें वर्तमान में अध्ययनरत हैं। और कॉमर्स ग्रुप में भी अच्छे बच्चे हैं, बायो ग्रुप में भी अच्छे बच्चे हैं। साथ टीचर्स हमारे जहाँ बहुत ज़्यादा डिवोटी हैं, जो अपने समर्पण के भाव से बच्चों को बहुत बारीकियाँ से समझाने का प्रयास करते हैं। जहाँ जहाँ उनके डाउट्स होते हैं वो क्लियर करते हैं। बच्चे जो मन में होना संकोच होता है वो बेझिझक बात करते हैं और ये बताने के प्रयास करते हैं कि बच्चे तुम डरो मत, ये एजुकेशन है, डरने कोई बात है, अपने मन की शंका हमारे पास शेयर करोगे हम तत्काल उसको दूर करने का प्रयास करेंगे।
ठीक है नंदनी, आपके पास आना चाहूँगा मैं। किसी भी स्टूडेंट से कॉमन सवाल यही होता है नंदनी कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है और एग्जाम की तैयारियां आप कैसे करती हैं? नंदिनी।
यस सर, मैं मेरे एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस में टू थिंग्स सबसे आगे रखती हूँ, जिसमें से एक मेरी रेगुलर क्लासेस हैं, मैं रेगुलर क्लासेस अटेंड करती हूँ स्कूल एंड कोचिंग की। देन मेरी सेकंड थिंग ये है कि मैं टाइम टेबल सेट कर लेती हूँ मेरा, कि मुझे जो भी टाइम सेट है कि मुझे मॉर्निंग में थ्री आवर्स देने हैं, डे में देना है, या फिर मैं अपना टाइम टेबल सेट करती हूँ, उसके अकॉर्डिंग ही मेरी स्टडी होती है। और मैं नोट्स पढ़ना पसंद करती हूँ सबसे ज़्यादा, मैं अपने पूरे नोट्स पढ़ती हूँ, then after book reading.
ठीक है, ठीक है नंदिनी, ये भी जानना चाहूँगा आपसे, क्या आप जो टाइम टेबल सेट करते हैं अपना पढ़ाई का, तो क्या एक खास दिन आप देती हैं किसी एक खास विषय को लेके, क्या हर दिन आप सभी विषयों की पढ़ाई करती हैं?
Yes sir,
हाँ
रेगुलर ऑल सब्जेक्ट्स की पढ़ाई करती हूँ मैं।
ठीक है, ठीक है। गोविंद शर्मा जी, शिक्षा के क्षेत्र में बंसल समूह के योगदान को आप किस तरह से देखते हैं, ये बताएं हमें।
बंसल समूह आज का बहुत जाना पहचाना नाम हो, मतलब बहुत पॉपुलर हो चुका है।
हम्म
एजुकेशन के फील्ड के साथ साथ ये कंस्ट्रक्शन लाइन में भी उतरे हुए हैं, मेडिकल लाइन में उतरे हैं, जो कि हमारे प्रदेश के लिए बड़े सौभाग्य का समय है और गर्व की बात भी है। कितने बढ़िया बढ़िया उन्होंने अस्पताल दिया हुआ है, कंस्ट्रक्शन लाइन में क्लास वन कंस्ट्रक्शन देते हैं, स्टील प्लांट के लाइन में उतरे हुए हैं, एजुकेशन लाइन में उन्होंने बहुत सारे जो इंजीनियरिंग कॉलेज से लेकर के जो सुविधाएँ प्रदान की हैं, इनका बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो उनके पास टीचर्स हैं, जो उनके फैकल्टीज़ बहुत ही अच्छी हैं। तो हम सबका सौभाग्य, हमारे बच्चों को, बच्चों का सौभाग्य आने वाला इनका जो भविष्य बहुत उज्जवल है।
हम्म चलिए, बंसल समूह की बात हो रही है तो नंदिनी से भी जानते हैं बंसल समूह के बारे में। नंदिनी, टेक्निकल एजुकेशन में आप बंसल समूह की किन पॉलिसीज हैं उनको पसंद करती हैं आप, ये बताएं आप हमें।
यस सर, मैं विजिटिंग के लिए कॉलेज गई थी, बंसल कॉलेज, तो मुझे अच्छा लगा वहाँ पर लैब्स बहुत अच्छी थी, वेल, और वहाँ पर जो क्या कहते हैं lab, library, ground and faculty मुझे मिलके अच्छा लगा। वो लोग बहुत अच्छे से आ, हम लोगों को बता भी रहे थे कि कैसे हमें आगे हमारी जो मैथ्स स्ट्रीम है उसमें हमें आगे कैसे जाना है, तो मुझे ये सब अच्छा लगा टेक्निकल एजुकेशन में बंसल समूह में।
ठीक है गोविंद शर्मा जी, आप हमें ये बताइए कि बंसल समूह के द्वारा टेक्निकल एजुकेशन हर वर्ग के क्षेत्रों में उपलब्ध हो सके, इसके लिए क्या-क्या कदम उठाए जा सकते हैं?
ये बहुत ही अच्छा आपका सवाल रहा है कि हम गरीब तबकों के लेज में जहाँ पे हैं उनको कुछ फीस में रियायत दें, रेजिडेंशियल उनकी सुविधाएँ प्रदान करें और उनके मनोभाव को समझें कि बच्चों को पहले हम बताएं कि टेक्निक टेक्निकल एजुकेशन है क्या, उससे क्या लाभ क्या है, कि जहाँ कमज़ोर वर्ग के तबके हैं, देहात एरिया में हैं, ये सुविधाएं वहाँ पहुँच नहीं पाती हैं। अगर उनको एक अवसर देते हैं कि भाई बंसल कॉलेज हमारे बच्चों को हॉस्टल सुविधा फिर लो कास्ट में सुविधा दे रहा है, स्कॉलरशिप की कुछ योजनाएँ दे रहा है, उनके स्वास्थ्य संबंधी उनको प्रोग्राम्स हैं, और जहाँ उनको रोज़गार का सवाल है तो उनको जो कैंपस प्लेसमेंट होगा उसमें भी बंसल कॉलेज सहयोग करेगा तो वो ज़रूर ज़रूर से वो आपके प्रति आकर्षित भी होंगे और उनका शिक्षा का स्तर भी बढ़ेगा और रोज़गार भी प्रदान होंगे उनसे।
बिल्कुल, तो गोविंद शर्मा जी, आप मानते हैं कि कहीं ना कहीं लोगों को, बच्चों को जागरूक करने की ज़रूरत भी है, जो टेक्निकल एजुकेशन होती है उसके बारे में बच्चों को बताया जाए, उनके माता-पिता को बताया जाए, जिससे बच्चे और माता-पिता खुद आकर्षित हों इस तरफ।
जी बिल्कुल, उनके माँ बाप को उनको थोड़ा सा सम्मान की दृष्टि से बताइए कि हम आपको, हम अपने लिए नहीं आए, हम आपके लिए, हम आपके द्वार आए हुए हैं, आपको सुविधा देना चाहते हैं।
हम्म।
भाई आप आइए, हमसे शेयर करिए अपनी बातें, आप अपनी जो है इकोनॉमिकल कंडीशन के बारे में बताइए, हेल्थ के बारे में बताइए, क्या बंसल ग्रुप आपके लिए मदद करना चाहता है। बंसल ग्रुप सदैव आपकी सेवा के लिए, आपके एजुकेशन के, टेक्निकल एजुकेशन में हमेशा सदैव तत्पर रहेगा।
बिल्कुल, गोविंद शर्मा जी, यहाँ पर आर्थिक स्थिति की बात की आपने, कई गरीब लोग ऐसे होते हैं जो अपने बच्चों की पढ़ाई आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने के चलते नहीं करा पाते हैं, तो कहीं ना कहीं बंसल ग्रुप भी उनकी मदद करने के लिए आगे है यहाँ पर।
जी बिल्कुल आगे है।
हम्म।
उनका जो सहयोगात्मक रवैया है, उन्होंने देखा कि भाई स्कूल में बच्चों के काउंसलिंग के उनके अपने ट्रांसपोर्ट भेजते हैं, बच्चों को उनको समझाते हैं, प्रयास करते हैं कि भाई आप अकेले नहीं हैं, हम आपके इस जो एक यज्ञ है, एजुकेशन एक यज्ञ है कि बच्चों के करियर के लिए बहुत बड़ा यज्ञ होता है कि आप हमारे साथ जुड़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं हम आपको फीस में कंसेशन दे के आपको करियर को सुधारना चाहते हैं।
ठीक है नंदिनी, अब आपसे जानना चाहूँगा मैं, कभी-कभी होता है कि स्टूडेंट्स होते हैं बीमार हो जाते हैं, जिससे उनकी पढ़ाई इफेक्ट होती है, पढ़ाई पे इफेक्ट पड़ता है, प्रभावित होती है, तो आप किस तरीके से आपकी एजुकेशन और स्वास्थ्य को लेके, हेल्थ को लेके कैसे कोऑर्डिनेशन करती हैं, सामंजस्य रखती हैं, ध्यान रखती हैं अपने हेल्थ का?
Yes sir. Yes sir. Yes sir, मैं मानती हूँ कि जो हमारी हेल्थ होती है वो डायरेक्टली अफेक्ट करती है हमारी स्टडीज़ को।
हाँ
तो मैं मेरी मुझे हेल्दी रहने के लिए मैं मेरा जो डाइट है वो स्ट्रॉन्ग रखती हूँ। मॉर्निंग में बॉयल वाटर लेती हूँ, इवनिंग में ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर सब टाइम से लेती हूँ और नाइट में मिल्क लेती हूँ मैं। तो इस टाइप से मैं अपनी डाइट अच्छे से रखती हूँ।
ठीक है,
तो
बिल्कुल। नंदिनी, ये भी आपसे जानना चाहूँगा मैं, आज का ज़माना है सोशल मीडिया का ज़माना है, व्हाट्सएप हुआ, इंस्टाग्राम हुआ, फेसबुक हुआ, ट्विटर हुआ, ये काफ़ी यूज़ करते हैं बच्चे भी काफ़ी यूज़ करते हैं, तो कहीं ना कहीं इससे यहाँ पर भ्रमित भी होते हैं बच्चे, डिस्ट्रैक्ट होते हैं, उनकी पढ़ाई भी प्रभावित होती है।
यस सर।
तो क्या आप क्या करती हैं, सोशल मीडिया से क्या दूरी बना के रखी है आपने या कम उसको यूज़ करती हैं?
यस सर, मैं बहुत ज़्यादा कम यूज़ करती हूँ सोशल मीडिया का।
हम्म।
ओनली स्टडीज़ के लिए यूज़ करती हूँ मैं मोस्टली।
ठीक है। गोविंद शर्मा जी, आप छात्रों के करियर काउंसलिंग के लिए क्या करते हैं और क्या-क्या कदम उठाए जा सकते हैं उसमें ये जानना चाहेंगे आपसे।
जी। करियर काउंसलिंग के लिए हम डिफरेंट कॉलेजेस के जो लेक्चर्स होते प्रोफेसर होते हैं उनको हम कॉल करते हैं कि ताकि हमारे बच्चों के करियर काउंसलिंग के लिए थोड़ा उनको गाइड करें कि वो किस फील्ड में जाना चाहते हैं, कौन सा उनका फैकल्टी, कौन सा एजुकेशन, कौन सा सब्जेक्ट उनके फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होगा। उनके पास सर्विसेज के लिए क्या उपयोग हो सकते हैं और कहाँ कहाँ अगर वो सर्विस नहीं करना चाहते तो दूसरा कौन सा फील्ड होता है, स्वरोजगार, स्वरोजगार में वो कहीं वो भागीदारी बन सकते हैं, अपना खुद का प्रोडक्ट कर, कर सकते हैं, अपना सेल्फ कैरियर कैसे बना सकते हैं, इन सब के बारे में हम लोग एक्सपर्ट को डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ से, कॉलेजेस से, स्कूलों से और सामान्य गणमान्य व्यक्ति को भी बुलाते हैं जो हमारे बच्चों के करियर संबंधित उनको लाभ प्रदान कर सकें।
ठीक है गोविंद जी, कई ऐसे बच्चे भी होते हैं जो पढ़ाई में थोड़े कमज़ोर होते हैं, लेकिन जो दूसरे भी जो वर्ग होते हैं जैसे स्पोर्ट्स हो या एग्रीकल्चर प्रोग्राम हो, जैसे कोई अच्छा खेलता है, अच्छा गाता है या कोई स्विमिंग अच्छी करता है, स्पोर्ट्स में अच्छा है, तो उसके लिए भी कई सारी संभावनाएं होती हैं। बंसल ग्रुप भी उसके लिए आगे आता है, बच्चों को अप्रिशिएट करता है इन सब चीज़ों के लिए।
बहुत बढ़िया है।
हम्म।
और हम सब लोग पढ़ाई में जैसा आपने बताया जो वीक होते हैं बच्चे, तो पढ़ाई एक उनके करियर के मकसद नहीं कि वो पढ़ लेगा तभी वो टॉपर बनेगा। ऐसा कोई स्पोर्ट्स में इतने सारे अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि वो स्पोर्ट्स के माध्यम से वो आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि स्पोर्ट्स में अगर वो जैसा सा उनका बढ़िया सा प्रदर्शन होता है तो गवर्नमेंट भी, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट कहीं ना कहीं उनकी एज में और मार्क्स परसेंट में छूट देती है और उनको सर्विस भी प्रोवाइड करती है। हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारे यहाँ के बच्चे स्पोर्ट्स में काफ़ी एक्सपर्ट हुए हैं। कुछ दिन पहले अभी मध्य प्रदेश में भोपाल में फुटसाल का प्रोग्राम किया गया था, जिसमें हमारे स्कूल के बच्चे टॉप आए। नेपाल, चाइना, एशिया में गए हुए थे, तो इनका जो था कराटे में, कराटे में वो वर्ल्ड में सेकेंड रैंक आया उनका। तो बड़े हमारे स्कूल के अचीवमेंट हैं और ये हौसला बढ़ता है कि बच्चों को स्पोर्ट्स गतिविधियों में आगे बढ़ें तो उनका स्वास्थ्य का विकास, जहाँ स्वास्थ्य विकास मन का विकास होगा, जहाँ मस्तिष्क अच्छा रहेगा उसमें पढ़ाई मन लगेगा, जब पढ़ाई मन लगेगा तो निश्चित है हर फील्ड में वो टॉपर बनेंगे।
बिल्कुल, जैसा कि हमारे कार्यक्रम का नाम लक्ष्य है तो बात लक्ष्य की हो जाए। गोविंद जी, आ, किसी के भी जीवन में लक्ष्य होना बहुत ज़रूरी होता है और आप भी समझते हैं इस बात को, तो किस तरीके से छात्रों का लक्ष्य निर्धारित हो और छात्र अपने लक्ष्य पर फोकस करे, उसके लिए क्या-क्या ज़रूरी होता है?
जी। बच्चों बच्चों को हमने बता रखा कि एक आपका एक उद्देश्य तो होना चाहिए, बगैर उद्देश्य के किसी चीज़ की प्राप्ति नहीं होगी।
हाँ।
आप करियर में चुनाव करिए और करियर चुनाव समय कि हमको अगर पायलट बनना है तो पायलट के लिए हमें क्या तैयारी करनी है, हमें कौन से विशेषज्ञों से, कौन सी कोचिंग संस्थाओं से, कौन से एक्सपर्ट हैं, हम उनसे पढ़ाई करें, उनमें कैसे फोकस करें और एक सब्स्टिट्यूट उनका होना चाहिए। सपोज करो कि हमारे एयरलाइंस में नहीं, एयरपोर्ट में नहीं हुआ, या हम पायलट बनना चाहते हैं या उसमें अन्य जो बनना चाहते हैं, तो अगर हमारे पास चांस नहीं मिलता है तो हम सब्स्टिट्यूट ले करके चले। भाई अगर हम पायलट नहीं बन सके हैं तो हमारे पास दूसरा विकल्प क्या होगा? अगर हम मैथ साइंस वाले हैं तो हम साइंटिस्ट भी बन सकते हैं, लेक्चरर बन सकते हैं, प्रोफेसर बन सकते हैं, घर पे बैठ कर हम राइटर भी बन सकते हैं। मतलब कोई ज़रूरी नहीं कि हम एक एक लक्ष्य में फेल हो जाएं दूसरा, तो हमारा फोकस ये सब्स्टिट्यूट लेकर के चलना ही पड़ेगा।
हम्म। बिल्कुल गोविंद जी, तो जहां तक मैं आपको समझ पा रहा हूं, आपका कहना यह है कि लक्ष्य पहले से ही निर्धारित होना चाहिए, ऐसा ना हो कि टाइम निकल जाए और आपके पास कोई लक्ष्य ही ना हो।
जी बिल्कुल।
हम्म, ठीक है। नंदिनी, आप आपसे जानना चाहेंगे कि आपका क्या लक्ष्य है, आप क्या बनना चाहती हैं और आप अपने लक्ष्य को कैसे फोकस रहती हैं उस लक्ष्य पर?
मैं यूपीएससी की तैयारी करना चाहती हूँ, तो इंजीनियरिंग प्लस पीएससी की तैयारी करूँगी मैं।
हम्म,
अ, मेरा इंटरेस्ट मैथ्स और केमिस्ट्री में ज़्यादा था, फिज़िक्स में, तो मैंने इसलिए मैथ्स स्ट्रीम चूज़ किया। अब मैं उसी फील्ड में आगे जाना चाहती हूँ।
क्या सोचा है नंदिनी आपने उस फील्ड में आगे जाने के लिए, किस तरीके से पढ़ाई आप करने वाली हैं, ये भी बताएं आप।
हाँ, मैं मेरी रेगुलर स्टडीज़ कर रही हूँ, जेईई की तैयारी कर रही हूँ इंजीनियरिंग के लिए, तो इंजीनियरिंग प्लस पीएससी का कोर्स करूँगी मैं।
ठीक है नंदिनी, आप इस, आप आपके स्कूल की बात अब हम कर लेते हैं। आपके जो स्कूल में फैकल्टीज़ हैं, टीचर्स हैं, वो कितना सपोर्ट करते हैं और उनका सपोर्ट कितना फ़ायदेमंद होता है आपके लिए, ये भी बताएं।
यस। हमारे जो स्कूल की फैकल्टी है वो बहुत ही ज़्यादा मतलब कि एक्सपीरियंस्ड टीचर्स हैं, वो हमें काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते हैं ऑल द फील्ड्स में। कभी भी हमें कोई प्रॉब्लम होती है, डाउट आता है, तो एट रैंडम अगर हम पूछते हैं तो वो हमें आ, कभी भी ऐसा नहीं बोलते हैं कि आपको हम बाद में बता देंगे, वो हमें एट एट द टाइम बता देते हैं। बहुत ज़्यादा ऑल अदर एक्टिविटीज़ में भी काफ़ी सपोर्ट करते हैं हमारे टीचर्स।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल नंदिनी, किसी भी बच्चे के, किसी भी स्टूडेंट्स के पेरेंट्स भी काफ़ी अहम भूमिका निभाते हैं उसके लक्ष्य तक उसको पहुंच पहुंचाने के लिए।
Yes sir.
तो आप किस तरीके से इसको बताएंगी कि आपके माता-पिता जो हैं, जो घर वाले हैं, किस तरीके से आपको सपोर्ट करते हैं, उनका सपोर्ट कितना फ़ायदेमंद है आपके लिए?
मेरे पेरेंट्स मुझे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते हैं मेरी स्टडीज़ में। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग ये है कि मेरे पेरेंट्स कभी मुझे कंपेयर नहीं करते हैं अदर अनदर स्टूडेंट से, तो इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा इंस्पायरेशन मिलती है, क्योंकि जब कंपैरिजन होता है तो नेगेटिव थॉट्स आने लगते हैं मन में। अ, तो जब नेगेटिव थॉट्स नहीं आते हैं तो पॉजिटिव थिंग्स,
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल नंदिनी।
तो मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है मेरे पेरेंट्स का।
हम्म हम्म हम्म। गोविंद शर्मा जी, कभी-कभी कई छात्र ऐसे होते हैं जो अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाते हैं और वो डिसअपॉइंट होते हैं, काफ़ी निराश हो जाते हैं।
जी
तो उस निराशा से बच्चों को बाहर निकालने की जिम्मेदारी भी एक फैकल्टी की होती है, होनी भी चाहिए।
जी।
तो किस तरीके से उस उस समस्या को फेस, हाँ।
नहीं, हम बताते हैं बच्चों को हौसला बढ़ाने के लिए सबसे क्या रहता है कि बच्चा जीरो पाया है अगर किसी मार्क्स में, तो उसको होपलेस मन होने दो।
हम्म, हम्म, हाँ।
सबसे बड़ा उत्साह बढ़ाओ कि मैंने तुम कम से अटेम्प्ट तो किए, कोशिश की, आप अपीयर तो हुए, जीरो आ गए कोई बात नहीं, next time you will get more than zero marks. दो नंबर आएगा, चार अगर टेन में से अगर जीरो आया, फिर सेकंड टाइम आप एफर्ट किया दो नंबर पाए, उनका हौसला बढ़ाओ, उनको घटाओ मत। फेल हो गया कोई बात नहीं है, जो राइडिंग करेगा हॉर्स पे वही गिरेगा, जो चढ़ेगा नहीं वो गिरेगा नहीं, तो हिम्मत मत हारो भाई। फर्स्ट टाइम नहीं निकले, सेकंड टाइम भी अपॉर्चुनिटी है। कौन सा आपको बहुत ज़्यादा एज हो गया, अस्सी साल पहुँच गया आपके ना, स्टार्टिंग एज है, दो साल तीन साल चार साल ट्राई एंड ट्राई एंड के you will get success sure.
बिल्कुल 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 सही बात कही, बिल्कुल ठीक बात कही गोविंद शर्मा जी आपने। गोविंद शर्मा जी, सब पढ़ें और सब बढ़ें के बंसल समूह के उद्देश्य को हर विद्यार्थी तक पहुंचाने के लिए और क्या करना होगा?
सबसे ये कि जितने भी स्लम एरियाज हैं, अलग अलग छोटी छोटी कॉलोनियाँ बड़ी हुई हैं, आगे उनको ये बताइए कि भाई एजुकेशन बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, बहुत सस्ता एजुकेशन है। और बंसल ग्रुप तो उसका प्रयास कर रहा है कि हमने जैसे आपका इसमें माध्यम से देख रहे हैं, एडवर्टाइजिंग के माध्यम से कि उनको घर घर गांव गांव ट्रांसपोर्ट सुविधा दे रहा है, आठवीं तक क्लासेस स्टार्ट किया है, एजुकेशन में भी आप उनको इकोनॉमिकल सपोर्ट कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पेरेंट्स के लिए आकर्षित होंगे। लेकिन इसमें है कि पेरेंट्स को इसमें काउंसलिंग की ज़रूरत है कि आप डरो मत, आप भेजो स्कूल, स्कूल भेजेंगे तो दूर और नज़दीक मत देखो, आप बच्चे की एजुकेशन शिक्षा कहाँ अच्छी मिल रही है वहाँ भेजने का प्रयास करें। बंसल ग्रुप ऐसा ही प्रयास कर रहा है कि बच्चों अच्छी शिक्षा मिल रही है तो वहाँ भेजने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए, बेझिझक पेरेंट्स वहाँ पे भेजें और आसपास जो उनके अच्छे स्कूल है उनमें भी उनको पढ़ाएं लिखाएं। दूसरा, आपके टीवी चैनल के माध्यम से और भी थोड़ा एक रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ कि गवर्नमेंट से ये रहें कि अगर हर उन पे डिपार्टमेंट खोल दिए गए हैं बच्चों से कि मतलब पिक्चर से लेकर के टॉकीज, माल, स्पोर्ट्स बाहर से, तो स्कूल भी खोले जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल।
इससे बच्चे कहीं ना कहीं हतोत्साहित हो रहे हैं और पढ़ाई उनकी बुरी तरह प्रभावित हो रही कि ऑनलाइन सक्सेसफुल नहीं है। ऑफलाइन में जितना बच्चा practically face to face question करके अपने आंसर लेकर सेटिस्फाई होता है, ऑनलाइन में संभव नहीं है। और पेरेंट्स डरे रहते हैं, बच्चे जो है उनको फिजिकल ट्रेनिंग नहीं हो रही, खेल कूद नहीं हो रहा है, दोस्तों से मिलना मिलाना नहीं है, तो कहीं ना कहीं बच्चे बिल्कुल होपलेस हो रहे हैं और फ्रस्ट्रेशन बढ़ रहा है। तो सरकार से गुजारिश कर जल्द से जल्द जो है स्कूल खोल दी जाए ताकि बच्चे मस्ती की पाठशाला मस्त होते हुए अपनी पढ़ाई करें और अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर हों।
बिल्कुल बिल्कुल गोविंद जी, और कहीं ना कहीं कोरोना वायरस ने पूरे देश में यहाँ पर पढ़ाई को प्रभावित किया है। छात्रों का जो लॉस हुआ है उसे तो भुलाया नहीं जा सकता, जिस तरीके से काफ़ी प्रभावित हुई है बच्चों की पढ़ाई। तो कहीं ना कहीं एक चुनौती भी स्कूल संचालकों के सामने थी, संस्थाओं के सामने थी कि अब जो जो पढ़ाई यहाँ पर जिसका लॉस हुआ है उसको रिकवर भी कराना होगा, जिम्मेदारी स्कूल की ही बनती है। गोविंद जी।
जी जी है, लेकिन समय बिल्कुल दिया नहीं सरकार ने।
हम्म।
हमारा ये है कि भाई हम लोग एसओपी पूरा पालन कर रहे हैं, जितने भी कोरोना के नियम बनाए गए हैं हम लोग प्रॉपर डिस्टेंस बनाकर बच्चों को जैसे छः फीट की दूरी मेंटेन करना, वो क्लासेस में सिंगल बेंच पे सिंगल बच्चे बिठा रहे हैं, क्लासेस एकोमोडेशन उनका बढ़ा हुआ है, टीचर्स को बताए हुए सैनिटाइज का पूरा बच्चों का पूरा ध्यान रखें, जो है मास्क पूरा तरह उसको यूज़ करें, बच्चों को फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन करें, सारी सुविधाएं हैं। और स्कूल वाले हमेशा प्रयास करते हैं कि हम बच्चों को हर अच्छी से अच्छी सुविधाएं और प्रॉपर हम इसका पालन करें कोरोना का, तो कोई भय नहीं है।
हम्म।
जब सारे बच्चे खेल में कूद खोल दिए गए हैं, सिनेमा टाकीज खोल दिए, शादी ब्याह खोल दिए गए हैं, और धरना प्रदर्शन में बच्चे शामिल हो जाते हैं, कहीं बच्चों को यूज़ करते हैं। फिर आपके पास जितने चुनाव में होते हैं हर जगह कहीं ना कहीं उनको उपयोग किया जाता है, झांकियों प्रयोग किया जाता है बच्चों को। तो ये एजुकेशन के लिए क्यों मनाही है, हम दो एक महीने में हम कैसे कर लेंगे? अभी हमारा पास वक्त है, अगर मार्च से भी स्कूल खोल देते हैं तो बच्चों को रेगुलर क्लासेस आए, उनके डाउट्स हम क्लियर करेंगे, थोड़ा समय बढ़ाकर उनको एजुकेशन में ध्यान देंगे तो उनका रिजल्ट सुधरेगा। बच्चे होपलेस होना बंद हो जाए, फ्रस्ट्रेटेड वो कमी आएगी, खेल कूद करेंगे, बच्चे एक दूसरे से मिलेंगे जुलेंगे, हंसी हंसार करेंगे तो उनका निश्चित एजुकेशन में प्रभाव बढ़ेगा और अच्छे मार्क्स आएंगे।
ठीक है नंदिनी, आपसे जानना चाहेंगे, कहीं ना कहीं काफ़ी प्रभावित हुई है स्कूलों के बंद होने से, आप पढ़ाई आपकी भी हुई होगी, किस तरीके से आप उसको अब रिकवर कर रही हैं?
Yes sir. Yes sir. मैं मेरी स्टडीज़ रिकवर करने के लिए वही ज़्यादा टाइम दे रही हूँ अपने पर सब्जेक्ट को।
हम्म।
मॉर्निंग स्टडी ज़्यादा करती हूँ मैं, बाकी डे में भी टाइम देती हूँ और नाइट में भी थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट्स।
ठीक है नंदिनी, जब एग्ज़ाम आते हैं तो कहीं ना कहीं बच्चों के ऊपर एक प्रेशर भी होता है कि अच्छे मार्क्स लाने हैं, घर वाले भी कहते हैं कि अच्छे से पढ़ाई करो, अच्छे मार्क्स आने चाहिए, तो उस प्रेशर को किस तरीके से हैंडल करता है एक छात्र, आपसे जानना चाहेंगे।
Yes sir. सर ऐसी कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं हुई आज तक, क्योंकि मेरे पेरेंट्स ने कभी मुझे प्रेशराइज़ नहीं किया कि आपको एजुकेशन में आपको बहुत अच्छे मार्क्स लाने हैं, क्योंकि मैं खुद एफर्ट्स करती हूँ कि मुझे अच्छे मार्क्स लाने हैं, स्टडी करनी है, तो मुझे कभी प्रेशर नहीं हुआ।
हम्म, हम्म। हाँ। ठीक है, ठीक है। गोविंद शर्मा जी, आप विद्यार्थियों के चहुमुखी विकास के लिए क्या करते हैं और क्या कदम उठाने जाए, जाने चाहिए, ये बताएं हमें।
जी। बच्चों का चौमुखी हिसाब एक ही है कि बच्चों को बिल्कुल पहले स्वतंत्र छोड़ दें हम, एक बाउंडेशन नहीं बनाए कि तुम्हें मैथ साइंस लेकर के तुमको इंजीनियर ही बनना है, लेक्चरर साइंटिस्ट बनना है, उनको चॉइस पहले छोड़िए आप।
हम्म।
तो बच्चा जब खुल करके आपके सामने अपने सब्जेक्ट चॉइस का रखेगा, फील्ड अपना बताएगा मैं स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं, साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, मेडिकल ऑफिसर बनना चाहते हैं, एमबीबीएस डॉक्टर बनना चाहते हैं, स्पोर्ट्स सीए बनना चाहते हैं, आर्ट्स में जाना चाहते हैं और स्पोर्ट्स के स्पोर्ट्समैन बनना चाहता है वो, जब तक हम उसको स्वतंत्रता नहीं देंगे तो कर ही नहीं पाएगा। तो हम लोग यही प्रयास करते हैं कि पढ़ाई साथ उनको खेल कूद की गतिविधियों, जिनका जो रुचि है, सिंगिंग के फील्ड में है, नाट्य के फील्ड में है, कल्चर एक्टिविटीज़ के उसमें है, पेंटिंग में है, ड्राइंग में है, इंजीनियरिंग में, मेडिकल में है, एरोनॉटिक्स के बारे में, एयरक्राफ्ट के बारे में, जहाँ जहाँ उनको चाहते हैं हम लोग उनको सपोर्ट करते हैं कि आप उठो, जब तो उनका चमुखी बुखार मतलब विकास संभव है।
बिल्कुल गोविंद जी, कभी-कभी होता है किसी भी वजह से कोई छात्र या छात्रा होती है स्कूल नहीं आ, आ पाती है और उसका लॉस होता है पढ़ाई का, तो क्या आपका संस्थान उस बच्चे पर ज़्यादा फोकस करता है जिससे उसकी पढ़ाई का जो लॉस हुआ हो वो?
बच्चों के लिए हम कहते हैं अगर किसी कारण से स्कूल नहीं आ पाए हैं आप, तो आप टीचर से हेल्प ले सकते हैं।
हम्म, हम्म।
जब भी आपको समय मिले, स्कूल आवर्स के दौरान जब भी आपको समय मिलता है, आप स्कूल में समय निकालिए और उनसे चर्चा करिए। ऑन फ़ोन पे भी बच्चे बच, पेरेंट मतलब स्कूल के टीचर से बात कर सकते हैं। संस्थान में भी कभी भी जब सुविधा अनुसार आ करके अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। और ये बताते हैं कि भाई आपके पास में अगर पड़ोस में बच्चा है तो उनके नोट्स प्राप्त करके उनसे तैयारी ले लें। जो आपको ठीक से नॉलेज नहीं हो पा रहा है कि भाई हम नोट्स के माध्यम से हम नहीं सीख पा रहे हैं, तो स्कूल आकर के किसी टाइम पे स्कूल वर्किंग आवर्स में आप टीचर संपर्क करें और उसमें सहयोग करते हैं। इसके साथ मैं स्वयं क्लासेस में जा कर के बच्चों को करियर गाइडलाइन के लिए हेल्प करता हूँ, क्लासेस भी लेता हूँ, इंग्लिश मैथ्स का मैं क्लास भी लेता हूँ, बच्चों को हौसला बढ़ाता हूँ कि आप किसी तरह से बिल्कुल हिम्मत मत हारिए। आप किसी तरह अगर किसी सब्जेक्ट आपका किसी कारण से अधूरा रह गया है तो हम आपको एक्स्ट्रा क्लास लेकर टीचर से रिक्वेस्ट करके आपका पूरा कराने की कोशिश करेंगे। उनको टाइम टेबल सुचारू रूप से बनवाते हैं कि कितने घंटे आपको पढ़ना है, कितने घंटे आपको रेस्ट करना है, कितने घंटे खेलना है आपको, कितने घंटे घर में काम भी शेयर करना है। ऐसा नहीं कि हम पढ़ाई में लिप्त हो गए तो मम्मी पापा या घर में हम सपोर्ट करना, छोटे भाई बहन के एजुकेशन में ध्यान देना है, मम्मी के साथ भी हेल्प करना है। और एक सुचारू टाइम टेबल होना चाहिए कि हमें हर सब्जेक्ट पे रिवीजन के साथ प्रीवियस हमारा वर्क करना है, फ्यूचर वाला करना है और प्रेजेंट टाइम हमारा जो सिलेबस उसको भी कंप्लीट करना है।
चलिए ठीक है, तो कहीं ना कहीं हमने पढ़ाई की बातें बहुत कर ली हैं नंदिनी, अब Hobbies की बात हम कर लेते हैं।
Yes sir.
सुना है आप गा, गाना है आपकी हॉबीज़, आप अच्छा गाती हैं, तो कुछ अगर गुनगुनाना चाहें तो।
Yes sir.
बिल्कुल,
थामा जिसने भी कल भी आज भी, राह पर चले तो राह पर बने वही, वो मेरे टीचर थे तुम्ही, हाँ मेरे टीचर हो तुम्ही।
बहुत बढ़िया, बहुत बहुत सुंदर गाया नंदिनी आपने। और आखिरी में क्या आप संदेश देना चाहेंगी, क्या मैसेज देना चाहेंगे छात्रों को, किस तरीके से पढ़ाई करें और किस तरीके से अपने लक्ष्य पर फोकस रहें? नंदिनी।
यस सर, कोरोना ड्यूरेशंस में हमारी स्टडीज़ काफ़ी अफेक्टेड हो चुकी है और अभी भी जो बोर्ड है वो कंफर्म नहीं बता रहा है हमें कि हमारा ब्लूप्रिंट क्या है, कैसे एग्ज़ाम पेपर्स आएँगे, सिलेबस क्या है। तो मैं यही बोलना चाहूँगी कि अपनी स्टडीज़ पर ध्यान दें, अपने प्रॉपर नोट्स पढ़ें, बुक्स रीडिंग करें, क्योंकि एग्ज़ाम पेपर तो उधर ही से बनने वाला है। फिर कुछ भी ब्लूप्रिंट हो कोई मैटर नहीं करता है, हमें हमारी प्रॉपर स्टडीज़ करनी है। अभी भी हमारे पास टाइम है कि हम हमारा प्रॉपर टाइम टेबल सेट कर लें और रेगुलर स्टडीज़ करें, पर्टिकुलर सब्जेक्ट को टाइम दें, तो फिर भी हम कर सकते हैं। तो मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि प्रॉपर स्टडीज़ करें बस।
बिल्कुल बिल्कुल। गोविंद जी, आप भी क्या संदेश देना चाहेंगे छात्रों को और उनके पेरेंट्स को?
हम छात्रों से ये रिक्वेस्ट करेंगे पेरेंट्स के माध्यम से कि स्कूल खुले हुए हैं नौवीं से बारहवीं तक, और पहली से आठवीं तक क्लासेस ऑनलाइन चल रही हैं, nursery K G one K G classes चल रही हैं। तो पेरेंट्स ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि बच्चों को बिना झिझक के, डर के आप स्कूल भेजें ताकि उनका करियर ख़राब नहीं, उनका सब्जेक्ट लॉस नहीं हो। समय कम है और जहाँ कोरोना की डरने की बात है, स्कूल पूरा व्यवस्थित है, बड़े बड़े कमरे हैं, बड़े दूर दूर फर्नीचर हैं, सैनिटाइज की पूरा व्यवस्था है, मास्क हैं, बच्चे हेल्दी वातावरण पढ़ेंगे ताकि उनका मेन अगर पढ़ाई नहीं हो पाएगी, सिलेबस नहीं पूरा हो जाए तो बच्चे कैसे सक्सेस होंगे। ये दो महीने का समय बचा हुआ है, तो हम पेरेंट्स ये रिक्वेस्ट है आप बिना डर के आप भेजो, स्कूल भेजो और बच्चे मस्त वातावरण में पढ़ाई करेंगे। और साथ ही साथ हम इसके साथ एक कहावत, एक छोटा सा एक दो लाइन का हमने एक गीत बनाया हुआ था जो खेती किसानी से जुड़ा हुआ था, बच्चों के करियर से साथ जुड़ा हुआ था, बच्चे कैसे उसको करते थे।
बिल्कुल जी। हम्म।
तो मैं है तो पुरानी, लेकिन उस समय बच्चे के पास कुछ सुविधाएं नहीं थी, कैसे बच्चे खेला करते थे, क्या था।
हम्म।
मैं दो इसमें दो लाइन गुनगुनाना चाहता हूँ अगर आपका आदेश हो तो।
बिल्कुल बिल्कुल।
आसमान है चादर मेरा और धरती मेरा खिलौना। ये है छोटे छोटे बच्चों के जो गांव में पढ़ते थे, उनकी सुविधाएं नहीं होती थी, उनके लिए है। आसमान है चादर मेरा, धरती मेरा खिलौना, और हल बैलों से खेला करता यही मेरा खिलौना, ये है मेरा खिलौना।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही गोविंद जी आपने, बहुत शुक्रिया आपका। नंदिनी आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
धन्यवाद।
तो इसी के साथ ही हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए लक्ष्य के साथ। आप देखते रहिए BansalNews. नमस्कार।